जिला परिषद के इतिहास में पहली बार उपाध्यक्ष पद किसी महिला को मिलने की पूरी संभावना बनती दिख रही है। यह कहा जाए कि यह पक्का ही है तो भी कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि ओबीसी सीटों की मान्यता रद्द होने के बाद हुए उपचुनाव से स्थितियां बदल गई है। हालांकि यह सब पशु संवर्धन मंत्री सुनील केदार पर है कि वे किसका नाम इस पद के लिए फाइनल करते हैं।
दरअसल जिला परिषद को इस बार पहली महिला उपाध्यक्ष मिलने की संभावना इसलिए बलवती हो गई है क्योंकि इस पद पर केदार के बेहद करीबी समझे जाने वाले मनोहर कुंभारे बैठे थे। दुर्भाग्य से उनकी भी सीट ओबीसी मान्यता रद्द होने के चलते बलि चढ़ गई। इतना ही नहीं, महिला के लिए आरक्षित हो गई। पार्टी ने उनके साथ न्याय करते हुए उनकी पत्नी सुमित्रा कुंभारे को टिकट दी। वे चुनाव जीत भी गई है। इसीलिए अब मनोहर कुंभारे की जगह उनकी पत्नी को उपाध्यक्ष बनाए जाने की चर्चा जोरों पर है। हालांकि 29 अक्टूबर को विशेष सभा में चुनाव होगा और तब यह क्लियर हो जाएगा। वर्ष उन्नीस सौ बासठ में जनपद की जगह जिला परिषदों का गठन किया गया था। तब से अब तक कांग्रेस और भाजपा और कई बार गठबंधन की सत्ता आई, लेकिन किसी भी पार्टी ने महिला सदस्य को उपाध्यक्ष नहीं बनाया था। मतलब उन्नीस सौ बासठ से लेकर 2020 में हुए चुनाव के बाद तक पुरुष सदस्य ही इस कुर्सी पर आसीन किए गए हैं। हाँ, अध्यक्ष पद पर जरूर महिलाओं को अवसर मिला है। पिछले तीन टर्म से तो महिला आरक्षण के चलते अध्यक्ष पद पर महिलाएं ही आसीन होती रही है। अभी भी रश्मि बर्वे ही अध्यक्ष है, लेकिन अब उपचुनाव के बाद ऐसे हालात बने हैं कि उपाध्यक्ष पद पर भी महिला को काम करने का मौका मिलने वाला है। उपाध्यक्ष के पास सबसे महत्वपूर्ण स्वास्थ्य और बांधकाम विभाग के सभापति पद की भी जिम्मेदारी होती है। जिला परिषद के इतिहास में अब तक 16 उपाध्यक्ष हो चुके हैं और सभी पुरुष सदस्यों को ही इस पद की जिम्मेदारी मिली है, जबकि छह बार महिला अध्यक्ष बन चुकी है और उन्होंने अपना कार्यकाल पूरी जिम्मेदारी से और सकारात्मक तरीके से निभाया भी है।